Hey guys welcome back to my YouTube channel TechnoVishwajeet. तो गाइस अगर आप भी चाहते हैं अपने मोबाइल में funtouch OS 10.5 के थीम को यूज़ करना तो आज के वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि लेके आ चुका हूँ आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा funtouch OS 10.5 theme जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं अपने मोबाइल में funtouch OS 10.5 theme को अप्लाई करना तो उसके लिए सबसे पहले आपको इस थीम फाइल को डाउनलोड कर लेना अपने मोबाइल में। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करने के बाद ये जो थीम फाइल है उसको यहाँ से आपको डाउनलोड अपने मोबाइल में कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले तो आपको जाना है अपने फाइल मैनेजर के सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पर आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि आपके मोबाइल में जो डिस्प्ले हिडन ये जो फाइल का ऑप्शन है हिडन फाइल का, वो अगर इनेबल है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर इनेबल नहीं है तो इसको आप इनेबल कर लीजिएगा। उसके बाद आपको बैक जाना है, यहाँ पर सर्च करना है आपको डाउनलोड के फोल्डर को। डाउनलोड के फोल्डर को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल में डाउनलोड का फोल्डर आ जाएगा, तो इसको ओपन कर लेना है। नीचे जाना है यहाँ पर, और यहाँ पर अभी हम लोगों ने जो एपीके को अभी जो हम लोगों ने फाइल को डाउनलोड किया था थीम फाइल को, वो यहाँ पर हमें मिल जाएगा funtouch OS ten point five dot I T J. तो इसको हम लोग होल्ड करके यहाँ पर नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको कॉपी के ऑप्शन को क्लिक कर लेना। उसके बाद आपको जाना है बैक, और यहाँ पर आपको डी डब्ल्यू डी फोल्डर जो मिलता है उसको यहाँ पर सर्च करना है। यहाँ पर डी डब्ल्यू डी फोल्डर मिल जाएगा और यहाँ पर आपको क्लिक करते रहना है बहुत देर तक। जब यहाँ पर पाँच छः फोल्डर आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आपको छः फोल्डर मिल रहे हैं, तो उसके बाद यहाँ पर आपको टी फोल्डर में जाना है और इस थीम फाइल को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो देख रहे हैं यहाँ पर जो हमारा थीम फाइल है वो पहले से यहाँ पर है, तो यहाँ पर कैंसिल कर देते हैं। और उसके बाद आपको जाना है अपने मोबाइल के आई थीम में। आई थीम को ओपन कर लेना है। नीचे यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आपको जाना है यहाँ पर लोकल के ऑप्शन पे। और सबसे पहले एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि आपके मोबाइल का जो आई थीम है उसका वर्जन रहना चाहिए six point zero point zero point zero. अगर आपका वर्जन इससे हाई है तो आप इस थीम, ये जो एपीके है इस वर्जन के एपीके को डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको लोकल थीम में जाना है। लोकल थीम में जाने के बाद ये जो थीम है जो कि है funtouch OS ten point five theme, ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सत्रह एम बी का ये थीम है, सिंपली इसको अप्लाई कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे मोबाइल में funtouch OS ten point five का थीम अप्लाई हो चुका है। सबसे पहले बात करें यहाँ पर वॉलपेपर के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वॉलपेपर यूज़ किया गया होम स्क्रीन में वो यहाँ पर funtouch OS ten point five का यूज़ किया गया है। और गाइस मेनली ये जो थीम है ये उन लोगों के लिए जिनके मोबाइल में बहुत ही पुराना वर्जन है, जैसे कि funtouch OS nine, funtouch OS four या फिर फोर पॉइंट फाइव। जिन लोगों के मोबाइल में बहुत पहला ओएस है तो वो इस थीम को यूज़ कर सकते हैं, या फिर जिनके पास funtouch OS ten है वो भी इस थीम को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद बात करें ऐप, यहाँ पर ऐप आइकन्स के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ऐप आइकन है वो भी बहुत ही अच्छा यहाँ पर दिखने में मिल रहा है। और जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई जो आइकन है वो कोई स्क्वायर में है, कोई सर्कल में है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर जो कलरफुल आपको आइकन्स दिखने को मिल रहा है। उसके बाद बात करें कंट्रोल सेंटर के बारे में, तो गाइज कंट्रोल सेंटर भी यहाँ पर आपको वाइट बॉर्डर के साथ मिल रहा है। जैसा कि आपने देखा funtouch OS 10.5 और funtouch OS 11 में आपको यहाँ पर कुछ येलो, यहाँ पर वाइट बॉर्डर में दिखने को मिलता है कंट्रोल सेंटर, तो उसी तरह का यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर दिया गया है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। उसके बाद बात करें कॉल लॉग के बारे में, तो यहाँ पर आप कॉल का देख सकते हैं, कुछ इस तरह का आपको कीपैड दिखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैसेज है, मैसेज का यहाँ पर कुछ इस तरह का आपको दिखने को मिल जाता है। उसके बाद बात करें मेन हमारे सेटिंग के इंटरफेस के बारे में, तो गाइज यार यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सेटिंग के इंटरफेस है आपको कुछ इस तरह का दिखने को मिल रहा है। जो भी यहाँ पर आइकन्स आप देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पर चेंज कर दिया गया। उसके बाद बात करें यहाँ पर सिस्टम अपडेट पे आप जब जाएंगे तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 10 का लोगो दिखने को मिलेगा। जिनका मोबाइल बहुत पुराने वर्जन में चल रहा है वो लोग आप इस थीम, मतलब ये जो थीम है उसको आप लोग ज़रूर अप्लाई कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 10 का लोगो मिलेगा तो आपको लगेगा कि हाँ आप अपने मोबाइल में एक अच्छे थीम को यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद बात करें यहाँ पर सिस्टम नेविगेशन के बारे में, तो यहाँ पर आप की देख सकते हैं। यहाँ पर आपको अलग तरह का की भी दिखने को मिलता है। ये जो दो नॉर्मल की है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक अलग जो funtouch OS 11 है उस और funtouch OS 10.5 है उसका यहाँ पर आपको नेविगेशन बटन दिखने को मिलता है। और उसके अलावा यहाँ पर सेटिंग में और ज़्यादा कोई चेंजेस दिखने को नहीं मिलता है। और बात करें हमारे यहाँ पर लॉक स्क्रीन के बारे में, तो लॉक स्क्रीन का लुक भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो वॉलपेपर यूज़ किया गया है वो भी आपको अलग किया, मतलब अलग वॉलपेपर यूज़ किया गया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वॉलपेपर है वो एच डी वॉलपेपर है। साथ ही साथ यहाँ पर आप ऊपर साइड में देख सकते हैं जो यहाँ पर क्लॉक दिया गया है वो भी बहुत ही अच्छा लुक यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको इस थीम में चार्जिंग एनिमेशन भी दिखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी हम लोग अपने मोबाइल को चार्ज में लगाएंगे तो यहाँ पर हमें चार्जिंग एनिमेशन दिखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो चार्जिंग एनिमेशन है ये है वीवो सुपर फ्लैश चार्ज का एनिमेशन, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो गाइज़ कैसा लगा आपको ये थीम कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखा जाए ये जो थीम है ये मेन उन लोगों के लिए है जिनके मोबाइल बहुत ही पुराने ओएस पे वर्क कर रहा है, उनके लिए ये जो थीम है बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो होप गाइज आज का वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको हमारे वीडियो में, तब तक ले जय हिंद जय भारत।